<clears throat> जय हिंद, जय Bharat and welcome to Def Talks. This is Aadi Achint. कल बड़ा मजा आया। मजा इसलिए आया, DGISPR ने करी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस। प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने यहां तक बोल दिया कि भाई Unknown Gunman से हम बहुत डरते हैं, क्योंकि Unknown Gunman को यूज करके भारत हमारे अंदर बहुत ज्यादा बंदों को मार रहा है, बहुत ज्यादा बंदों को मार रहा है। ऐसा मैं नहीं कह रहा, ऐसा DGISPR कह रहा है। तो कहते हैं कि साहब हमारे पास बहुत सारा एविडेंस है कि सिखों को और भी हमारे दूसरे सिटीजन्स को भारत आके ठोक के चले जाता है यार। देखो कनाडा में भी, कनाडा स्थान में भी वही यही कर रहा है जो वड्डा पाकिस्तान है, अब हमारे भी अंदर भी यही कर रहा है। हमारे पास पूरा पूरा एविडेंस है और हम पूरी दुनिया के सामने भारत को एक्सपोज करेंगे, ऐसा DGISPR ने बोलने की कोशिश करी है। ज्यादा बोल नहीं पाए, कोशिश जरूर करी है। कहते हैं जी इररिफ्यूटेबल एविडेंस है हमारे पास कि साहब भारत हमारे साथ ऐसे ऐसे काम कर रहा है। और उन्होंने ये तक बोला कि साहब ऐसा है, जब भी भारत के अंदर प्रॉब्लम्स होती है तब भारत इस तरफ आके हमारे अंदर गेम खेलता है और अपने अपना जो नैरेटिव है वो चेंज करने की कोशिश करता है। काफी हद तक आपको ये पता होगा कि काफी लोग ये एक बेवकूफी वाला नैरेटिव चलाते हैं कि 2019 का इलेक्शन मोदी जी जीते थे क्योंकि पुलवामा में अटैक हुआ था और मोदी जी ने सर्जिकल स्ट्राइक करके पाकिस्तान को ठोका था। देश इतना खुश हो गया कि मोदी जी को दोबारा इलेक्ट कर दिया। मतलब देश तो हमारा इतना बेवकूफ है, हमको दिखता ही नहीं है आसपास क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। हमारा वोटर तो मतलब कान से, आंख से, नाक से, दिमाग से पैदल ही है, पता ही नहीं है। अब देखो पाकिस्तान को ठोक देते हैं तो फिर ऐसा हो जाता है। तो यार मैं मोदी जी से पूछता हूँ यार ठोको ना फिर पाकिस्तान को, भेजो अपने रफाल शफाइल तीन चार जगह ठोको, फिर मजा आए, फिर आप भी इलेक्शन अच्छे 400 या 500 800 पार हो जाएंगे आपके फिर। तो ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग सी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई कल। बोलने की कोशिश करी है DGISPR ने कि साहब हमारे अंदर ये आप उल्टे काम कर रहे हो और भारत का Unknown Gunman ने हमारी हालत खराब कर रखी है। ये चीज बड़ा क्लियर है क्योंकि देखिए मैं एक चीज बताऊं, मैंने ये चीज बोला था जब भी ये वेस्टर्न वर्ल्ड कोई ना कोई रा का रा की साजिश बोलती है, दो तीन गायब हो जाते हैं। ठीक है, दो तीन ऑलरेडी गायब हो चुके हैं। ठीक है, आपको अगर नाम नंबर भी मैं बता सकता हूं, एक आ, नाम नंबर भी बता सकता हूं जो जो गए हैं। ठीक है, तो दो तीन गायब हो गए हैं ऑलरेडी। आपको ये पता होना चाहिए कि साहब अगर देखिए, अगर आप सांप पालेंगे अपने घर में तो वो आपको भी तो काटेंगे और अपने आप एक दूसरे को भी काटेंगे, ऐसा तो होता ही है। ठीक है, तो उसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है यार, पाकिस्तान को घबराना नहीं चाहिए इन चीजों के अंदर कि साहब वो हो कोई ठोक के चले गया, कोई ठोक के चले गया, कोई ठोक के चले गया, ये वो एंड ऑल that. तो ये बड़ा अच्छा है। कल एक खबर आई, ठीक है, कल नहीं परसों एक खबर आई थी, एक बंदा है जमात इस्लामी का, जो इसका नाम है रहमतुल्लाह रहमानुल्लाह, ये Unknown Gunman ने ठोक दिया इसको। कहां पर जाके ये ठोका है, अच्छा इसका आया नहीं कहाँ पर ठोका है, बट ये ठोका गया है, ये लश्कर तैयबा और हिजबुल मुजाहिदीन के लिए काम करता था। अच्छा हाँ, ये केपीके के नॉर्थ एरिया में कहीं पे ठोका है। तो ये आया है कि साहब एक तो गया, मैं दूसरे का भी बता देता हूँ आपको, एक और बंदा गया था जो मैं ये बोलता रहता हूँ कि साहब ये बंदे जाने जाएंगे क्योंकि देखिए अब उनकी लाइफ खत्म हो रही है यार, अब वो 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 ठीक है, अभी वो जो काम हो रहा है हो रहा है। एनीवेज दूसरे का मेरे को मिल नहीं रहा, but I will put that in the comment box यहाँ पर, क्योंकि दो बंदे ऑलरेडी थैंक यू हो चुके हैं। तो तीसरा भी अभी लाइन में है, मैंने बोला था तीन बंदे जाएंगे, आ, <clears throat> तो वो तीसरा लाइन पे है। Actually I should have taken this out क्योंकि मैं अगर रख लेता, बट इन एनी केस आगे चलते हैं। तो ये बात हुई कल। अभी देखिए कनाडा की तरफ से काफी हंगामा चल ही रहा है, तो पाकिस्तान बीच में बहती गंगा में हाथ धोने की कोशिश कर रहा है। वो ठीक है, चलेगा नहीं चलेगा, पाकिस्तान की आपको पता ही है गेम्स कैसे चलती हैं, क्या नहीं चलती हैं, आपको पता ही है। अच्छा जी, आ, तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग सा गेम है क्योंकि Pakistan is trying to basically capitalise जो दुनिया में एक, एक जो वेस्टर्न वर्ल्ड की तरफ से भारत की तरफ एक नैरेटिव चलाया जा रहा है कि साहब ओहो ये तो बड़ा गड़बड़ कर रहा है भारत, ये बहुत चीज, ये ये सब चीजें ठीक नहीं है, ये क्यों कर रहा है, ऐसे कर रहा है, वैसा कर रहा है। तो ये एक एक नैरेटिव चलाने की कोशिश की जा रही है। तो पाकिस्तान ने बोला यार हम भी हाथ धो लेते हैं बीच में, उसने नाम लिया है बीच में सिखों का कि देखो भाई सिखों को ठोक रहा है। शर्म आनी चाहिए ऐसे पाकिस्तान को जो सिखों की उन्होंने हालत कर रखी है अपने अपने देश के अंदर और हमारी तरफ बोलता है तो बट भाई चलिए ठीक है, कोई बात नहीं। अभी पंगा क्या हुआ? पंगा ये हुआ, हमारे यहाँ से जयशंकर जी और राजनाथ जी को सवाल आने शुरू हो गए, जी अब POJK का क्या कर रहे हो, मोदी साहब की गवर्नमेंट का POJK में क्या क्या गेम है, व्हाट इज द प्लान, आप किस तरह से इसको वापस लेने की बातें कर रहे हो। तो यार राजनाथ सिंह जी ने बोला यार हम क्या प्लान कर रहे हैं, POJK तो अपने आप आगे गिरेगा, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है हमको तो, हमने तो हमको तो पता है ये आके गिरेगा, कब गिरेगा वो अलग क्वेश्चन है, बट गिरेगा हमारे हाथ में, हमको कुछ करने की जरूरत नहीं है। दूसरी तरफ जयशंकर जी ने बोला कि साहब ऐसा है, POJK तो हमारा ही है, वापस आने की क्या बात है उसके अंदर, है ही हमारा, अभी टेम्परेरीली उधर है ठीक है, बट आ जाएगा वापस, क्या प्रॉब्लम है, हम लोग तो करेंगे, ये हमारा संकल्प है कि हम घर में घुस के मारेंगे। <laughs> ठीक है, कहीं ना कहीं ये बोला गया कि साहब we we believe POK is our territory, what is the problem in that, why are we saying कि भाई POJK वापस क्यों नहीं आएगा, ये क्या है वो क्या है। राजनाथ सिंह जी ने बोला अपने आप आके हाथ में गिरेगा। अब ये अपने आप आके हाथ में गिरेगा का जो नैरेटिव है, काफी टाइम से मैं def talks के ऊपर बोले जा रहा हूं कि करना कुछ नहीं है आपको, आपको कुछ नहीं करना, जब तक वो आपके हाथ में ना आके गिरे तब तक आपने एक बंदा नहीं भेजना वहां पर, क्योंकि क्यों मैं लड़ूं, क्यों मैं अपने बंदे मरवाऊं उस जगह के लिए, क्या मिलेगा मेरे को वहां पर? वहां पर भी जाके मेरे को फिर चार पांच करोड़ और मिल जाएंगे, ठीक है। अब पता नहीं वो कितने रेडिकलाइज्ड हैं, क्या है क्या नहीं है। There is a problem. लोगों का क्या करोगे, कैसे हैंडल करोगे, इसका कोई प्लान नहीं है, बस ले लो पीओके जाके। तो ये एक बड़ा ही बड़ा ही सुलझा सुलझा हुआ और बड़ा ही समझा हुआ स्टेटमेंट भारत ने दिया है। अभी ये भी सुन के DGISPR के नीचे से कुर्सी हिल गई होगी। अब मैं आपको बताऊं, इनके जो कमांडर कमांडर ठुकरे हैं, ये पीए पीएफ और ये जो भी ये टेढ़ी मेढ़ी ऑर्गेनाइजेशन है, इनका नाम पीए पीएफ टीआरएफ ये सब तो छोड़ दो, हिजबुल मुजाहिदीन और लश्कर तैयबा के जो बंदे ठुकरे हैं रोज, कल दो कमांडर ठुके जैसे मैंने आपको बताया, बड़े बड़े। And one of the things that you see is Abdul Basit, जो कल जिसको कल तो ही किया गया, वो उसके ऊपर तो दस लाख रुपए का इनाम इनाम था। तो दस लाख रुपए का इनाम मतलब बड़ा आदमी था, ठीक है। कल हमारी आर्मी ने उसको टाइं टाइं फुस कर दिया। पिछले हफ्ते में दो कमांडर, एक रिक्रूटर और एक बड़ा मेन मेन साहब जिनकी बड़ी सेल्फियां थी, ये थी वो थे, उनको भी गायब किया गया, ठीक है। उसके बाद हमारी बीएसएफ लगी हुई है, धनाधन ड्रोन नीचे आ रहे हैं, तो ड्रोन से इनको सामान भेजना डिफिकल्ट हो रहा है। कल परसों में दो बंदे पकड़े गए, अपना अंदर पूरे ड्रग ड्रूग निकाल के बीएसएफ ने उठा के उनको अरेस्ट करा कि भाई साहब किधर जा रहे हो आप, ठीक है। और ये पकड़े गए कहां पर, श्री गंगानगर राजस्थान के पास, जहां पर दो बंदे, तीन लोग सॉरी, दो केजी नारकोटिक्स लेके आ रहे थे, जिसकी ग्राउंड प्राइस करीब करीब छह करोड़ रुपए थी। सो देखिए ये चीजें तो भारत के बॉर्डर्स पे चल रही हैं एंड इसके ऊपर कहीं ना कहीं भारत की पूरी पूरी नजर है। <clears throat> Pakistan के पास एक ही गेम बचेगा, is to play the narrative game and कहीं ना कहीं इधर उधर खालिस्तान का जो ये अभी इतना चंगा मंगा चल रहा है, उसमें कहीं ना कहीं हाथ धोने की पाकिस्तान कोशिश करेगा। दूसरी तरफ पाकिस्तान कोशिश करेगा बांग्लादेश के अंदर से आपकी तरफ कुछ उल्टे काम करने के लिए, वो वहां पर जमात का काफी होल्ड है, तो उधर से कुछ ना कुछ बेवकूफी करेगा। आपने देखा ही है संदेश खाली में क्या हुआ, और उस बॉर्डरिंग रीजन में वैसे भी थोड़े बहुत चक्कर चल ही रहे हैं। हिमंता बिश्व शर्मा जी हैं जो असम में काफी दम लगा के उन्होंने साफ करा है, लेकिन वेस्ट बंगाल में हम सबको पता है काफी चंगे हैं। तो बॉटम लाइन में बात करें कि भारत तो भैया जो कर रहा है कर रहा है, मुझे ये नहीं पता, बट पाकिस्तान की बड़ी हालत खराब हो रही है। गंगा में हाथ धोने के अलावा मेरे को तो ये भी लगता है कि साहब ये अभी डर रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान के अंदरूनी जो चीजें हैं, जो काफी लोग हैं जो खुले में आते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये भी सुनने में आ रहा है कि साहब उनकी सिक्योरिटी विक्योरिटी बढ़ा बढ़ा दी गई है, क्योंकि कहीं ना कहीं एक खतरा है कि कोई Unknown Gunman आके उनको टॉय ना कर दे। तो मैं एक ही लास्ट में एक ही चीज बोलूंगा साहब, डर बहुत अच्छा है एंड अगर मोदी जी ये डर पैदा कर रहे हैं तो हम सब मोदी जी के साथ खड़े हैं। डर बहुत अच्छी अच्छी बात है, स्पेशली पाकिस्तान को तो बहुत डरना चाहिए, कनाडास्तान को भी थोड़ा बहुत और डरना चाहिए, और लंदनिस्तान को भी थोड़ा सा डर में रहना चाहिए, क्योंकि ये चीजें बहुत अच्छी हैं भारत के लिए।
Unknown Gunman पे आप नैरेटिव चला रहे हो, जो मैंने आज मैं आज दोपहर में आपके साथ कवर करूंगा, किस तरह से भारत इस नैरेटिव को खेल रहा है कनाडा स्थान के साथ और किस तरह से डीप स्टेट का गेम थोड़ा-थोड़ा ढीला पड़ना शुरू हो रहा है। तो आज दोपहर में मिलेंगे उसके लिए। टिल then guys, ये वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा चैनल को अगर आपने नहीं करा है। Most importantly share this video friends and family जिनको Geopolitics और इंडिया पाकिस्तान, इंडिया चाइना और भारत और दुनिया के जो इंटरेक्शंस हैं उनके साथ थोड़ा सा कनेक्ट कर, कर, करने का शौक है। और आप लोग इस चैनल की तरफ कंट्रीब्यूट कर सकते हैं looking at the QR code आपके स्क्रीन पे है, सॉरी उस तरफ, या फिर सुपर स्टिकर सुपर चैट्स, या फिर PayPal का लिंक जो डिस्क्रिप्शन के अंदर है, जिससे आप डायरेक्ट पेमेंट्स जो लोग देश के बाहर रहते हैं मेरी तरफ कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। Thank you so much, आपने जितना अभी तक सपोर्ट करा। आज हम लोग 198,000 तक पहुंच जाएंगे धीरे धीरे करके। हमारा चैनल मेरे ख्याल से होप ऐसा है कि थोड़ा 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 कहीं पे थोड़ी सी एक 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 लाइट की कतरी आ रही है। अब देखते हैं, I don't want to say too soon, but आपकी हेल्प चाहिए होगी। So please do comment in these videos, like these videos and engagement बढ़ा के रखिए। ये चीज आपके हाथ में है। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।